हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप दोस्तों? चाहे एंड्रॉयड Mobile हो, चाहे आईओएस Mobile हो, चाहे विंडो Mobile हो, चाहे मैक Mobile हो, चाहे लैपटॉप हो, आपने देखा होगा हर हर चीज़ में एक चीज़ कॉमन होती है, एक कनेक्शन का पॉइंट जो है वो कॉमन होता है, उसका नाम है Flight Mode, airplane mode या ऑफलाइन मोड, तीनों में से कुछ भी कह सकते हैं ये। चाहे आप लैपटॉप देख लो उसमें ही मिल जाएगा आपको, चाहे विंडो के Mobile देख लो उसमें ही मिल जाएगा, एंड्रॉइड Mobile देख लो उसमें ही मिल जाएगा, आईओएस Mobile देख लो उसमें ही मिल जाएगा, या कह सकते हैं आपको मैक के जो Mobile हैं सबको मिल जाता है। तो ये होता क्या है और ये काई के लिए होता है, इससे क्या फ़ायदे होते हैं और ये क्यों होता है, आपको देखा हो मैं आपको बता देता हूँ। ये देखिए Mobile में यहाँ पर आपको दिख रहा होगा Flight Mode का ऑप्शन। तो ये होता काई के लिए, इससे फ़ायदे क्या होते हैं, तो उसके बारे में बताने वाला हूँ। अगर आप ये जानना चाहते हैं दोस्तों तो वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे। दोस्तों आगे चलते हैं, मेरा नाम Sunny अरोड़ा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA Tech में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया आपको बताने वाला हूँ what is flight mode, flight mode क्या होता है, एरोप्लेन मोड क्या होता है या offline mode क्या होता है। तीनों का मतलब दोस्तों एक ही है, तीनों का मतलब एक ही है। उसमें होता क्या है दोस्तों, Flight Mode पहले तो बता दूं Flight Mode से होता क्या है, फिर बताऊंगा आपको उसका फ़ायदा क्या होता है, इसका यूजेस क्या है। Flight Mode ऑन करने के बाद आपको क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ। जैसे ये मैंने देखा, आपने देख सकते हैं मेरे Mobile में Flight Mode ऑन है। आपको Flight Mode ऑन आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर Flight Mode ऑन है और आप यहाँ देखेंगे ऊपर बैटरी के पास आपको यहाँ पर एक चीज़ दिख रही होगी, फ्लाइट बना हुआ आ रहा होगा, ये देख रहे हैं, और नीचे भी आपको फ्लाइट का मोड का आइकन दिख रहा है। तो ये Flight Mode होता, Flight Mode ऑन करने से क्या होगा, जैसे ही मैं अपने Mobile का फ्लाइट ऑन ऑन करूंगा, मेरे Mobile में ब्लूटूथ, जीपीएस, वाईफाई सब बंद हो जाएगा, सारी कनेक्टिविटी बंद हो जाएंगी। इस बंद होने से होगा क्या, मतलब आप कोई भी कनेक्टिविटी नहीं कर सकते। बट यह है कि Flight Mode ऑन होने के बाद, मतलब जैसे ही आपने इनेबल कर लिया उसके बाद आप वाईफाई यूज़ कर सकते हैं, ब्लूटूथ यूज़ कर सकते हैं और जीपीएस को भी ऑन कर सकते हैं। ये तो हो गया सिंपली फंक्शन। बस इसमें आप क्या नहीं कर सकते, इसमें आप डेटा, मतलब आप डेटा यूज़ नहीं कर सकते, Mobile डेटा यूज़ नहीं कर सकते और कॉलिंग नहीं कर सकते, मतलब अपनी सिम के यूज़ कर नहीं कर सकते। बाकी आप वाईफाई से नेटवर्क यूज़ कर सकते हैं। तो ये हो गया Flight Mode का इनेबल या बोल सकते हैं इसका यूजेस फंक्शन का। Flight Mode होता क्या है के लिए, Flight Mode से होता क्या है दोस्तों, Flight Mode जैसे कि मैंने आपको बताया, Flight Mode ऑन करने के बाद आपकी जो सिम का फंक्शन है पूरी तरह से बंद हो जाता है और नेटवर्क नेटवर्क जो होते हैं उसके काम करना पूरी तरह से बंद कर देते हैं। इसको और बोल सकते हैं offline mode. इसमें होता क्या है, ये फ़ायदा इसलिए आपने देखा होगा जब फ्लाइट अपन यूज़ करते हैं, फ्लाइट में जब भी जाते हैं, जब आप फ्लाइट में टेक ऑफ का टाइम आता है वहाँ पर पहले ही अनाउंसमेंट किया जाता है कि अगर आप स्मार्टफोन यूज़र हैं या आपके पास स्मार्टफोन है या कोई सा भी Mobile है, उसको आप या तो Flight Mode पे कर लीजिए या तो स्विच ऑफ कर लीजिए। उसका मकसद इसलिए होता है Flight Mode या स्विच ऑफ का करने का मकसद क्या होता क्या है, जो फ्लाइट होती है बहुत ज़्यादा हाई पे उड़ती है, फ्लाइट हाई पे उड़ती है तो वहाँ पर नेटवर्क कोई सी भी कंपनी के नहीं होते। बट क्या रहता है, अगर आपने अपने Mobile को Flight Mode पे नहीं किया है तो उसका जो कंपनी का जो सेलुलर कंपनी है आपकी फ्रिक्वेंसी सेंड करती है नेटवर्क सर्चिंग के लिए। जो नेटवर्क सर्च करती है ना, नेटवर्क सर्च करती है, अगर उसको आसपास इलाके में नेटवर्क नहीं मिला, जहाँ भी नेटवर्क आसपास रहते हैं वहाँ नहीं मिला, तो वो और ज़्यादा एफिशिएंसी से नेटवर्क सर्च करती है ताकि आपको नेटवर्क प्रोवाइड कर सके, आप कॉलिंग या डेटा यूज़ कर सके। उससे होता क्या है, वो हार्म करता है पायलट के जो नेविगेशन सिस्टम है उसको, या बोल सकते हैं पायलट का जो एयर पायलट का जो एयरपोर्ट का जो संपर्क रहता है ना, उसको बीच बीच में डिटेक्ट प्रॉब्लम आती है वहाँ पर उनके संपर्क में, या जो उनकी वहाँ पर फ्रिक्वेंसीज बात चल रही होती है। जैसे आपने देखा होगा पायलट और एयरपोर्ट का पूरी तरह से कनेक्टिविटी रहती है। अगर आपने Mobile का रेडिएशन ऑन रहेगा तो उनके जो प्रॉब्लम, उनके जो कनेक्शन है ना, उनमें प्रॉब्लम आने लग जाएगी। इसलिए कहा जा सकता है, इसलिए कहते हैं कि Flight Mode को ऑन करें। होता क्या है, जो उसकी रेडिएशन है ना बहुत ज़्यादा हाई लेवल पे जाती है, तो ये हार्म करती है किसको, एयरपोर्ट पायलट्स को और एयरपोर्ट की कनेक्टिविटी को हार्म करती है, और जिससे नेविगेशन में भी प्रॉब्लम आती है। कभी कभार कहा जा सकता है कि इससे क्रैश होने के चांसेस भी बन जाते हैं प्लेन के। और ये अगर एक आप आपने देखा होगा, इसलिए कहा जाता है ये बंद करना चाहिए, बेकी बंद ही करना चाहिए, बेस्ट रहता है। बट ये है कि अगर आप वाईफाई यूज़ करेंगे, कोई भी फ़्लाइट्स जो हैं वो आपको वहाँ पर वाईफाई नेटवर्क भी प्रोवाइड करती हैं, आप ताकि आप नेट चलाना चाहें तो वाईफाई के थ्रू नेट चला सकते हैं। वाईफाई हार्म नहीं करता, वाईफाई हार्म इसलिए नहीं करता क्योंकि जो वाईफाई की रेंज होती है टेन टू ट्वेंटी मीटर तक ही वर्क कर सकता है, उसके आगे उसकी फ्रिक्वेंसी आगे नहीं जाती। तो इसलिए Mobile का जो नेटवर्क होता है ना वो ज़्यादा हार्मफुल होता है, इसलिए कहा जाता है Flight Mode को ऑन करा जाए, इसलिए इस फंक्शन का यूज़ किया जाता है। तो मेन फंक्शन का यूज़ यही है दोस्तों। अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई दोस्तों please like share and comment जरूर करें। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया है, Subscribe करना ना भूलें। और मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पर फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।